हेलो फ्रेंड्स, मैं Vishnu R K exam cracker के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक और नई जॉब से जुड़ी अपडेट लेकर आया हूं। आज की जो जॉब अपडेट आई है वो आयुष्मान जो भारत योजना है उसके तहत communityhealthofficer यानी सीएचओ के पद के लिए भर्ती है। कुल पदों की संख्या चार हज़ार है और इसके लिए आपका जो है कोई एग्जाम नहीं होगा। इस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, क्या इसके लिए सैलरी है और क्या एज लिमिट है, इन सभी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है recruitment of community health officer यानी सीएचओ पद के लिए। ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के थ्रू ये प्रोसेस होगी। नेशनल हेल्थ मिशन उत्तर प्रदेश, जो स्टेट गवर्नमेंट है उत्तर प्रदेश की, उसके अंडर में ये वैकेंसी आई है। ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है आपका, advertisement reference number five nine three slash S P M U slash N H M slash H R slash appoint slash two thousand twenty three twenty two twenty three six four zero five. तो ये एडवर्टाइजमेंट आई है दस, दो दिसंबर को और ये लगभग चार हज़ार जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड की वैकेंसी आई है, जो कि ayushmanbharat स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ यूपी की, उसके अंडर में ये है, यानी स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में ये जो है वैकेंसी आई है उत्तर प्रदेश में। ऐसे कैंडिडेट्स जिनको जो है कंप्लीट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद उनको जो है जो सब हेल्थ सेंटर है, जो स्टेट्स में जो सब हेल्थ सेंटर होते हैं उस लेवल पर ये जो जॉब है। और जो प्राइमरी हेल्थ टीम है, हेल्थ केयर की टीम, उनको कोऑर्डिनेट करना है सीएचओ ऑफिसर्स को। कुल जो वैकेंसी है आपको डिस्ट्रीब्यूशन दिखाया गया है वैकेंसी का। सीएचओ की जो टोटल वैकेंसी चार हज़ार है, जनरल कैंडिडेट्स के लिए सोलह सौ वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ, ओबीसी के लिए एक हज़ार अस्सी और एससी कैंडिडेट्स के लिए आठ सौ चालीस, एसटी के लिए अस्सी और पीडब्ल्यूडी जो डिसेबल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एक सौ साठ ये वैकेंसी है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट आपके लिए है जो डेट है, ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपका ऑनलाइन भरा जाएगा और जो ये है दो दिसंबर से ये भरना शुरू हो चुका है और लास्ट डेट जो है आपकी तेरह दिसंबर दो हज़ार बाईस है। तो लास्ट डेट को आपको ध्यान में रखना है, उससे पहले फॉर्म को जो है सबमिट कर देना है। ऑनलाइन आपका फॉर्म है, जो लिंक है फॉर्म का वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आपके पास, वो होनी चाहिए बीएससी नर्सिंग। जो बीएससी नर्सिंग का कोर्स है वो आपको जो है कंप्लीट किया हुआ होना चाहिए, जो कि कम्युनिटी हेल्थ फॉर नर्सेज जो सर्टिफिकेट है इसमें वो आपके पास होना चाहिए। आपकी एज जो है वो इक्कीस दस दो हज़ार बीस से जो है डेट है जो उससे काउंट की जाएगी और आपकी एज पैंतीस साल से कम होनी चाहिए। जो रिजर्वेशन है वो स्टेट गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो है दी जाएगी, जो एज लिमिट में छूट है वो भी उसी के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको दिया जाएगा। कैंडिडेट्स हैं जो उनको नर्सेज एंड मिडवाइफ्स जो यूपी का जो ये रजिस्ट्रेशन ऑफिस है उसमें रजिस्टर होना चाहिए।
उसमें आपका जो है वहाँ से वैलिड जो सर्टिफिकेट है रजिस्ट्रेशन का वो आपके पास इश्यू होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को जो है फिल कर पाएंगे। फिर आपकी सैलरी, सैलरी और इंसेंटिव जो है आपके, वो जो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस की जॉब है उसके लिए जो सब सेंटर लेवल के जो एच डब्ल्यू सीज हैं उनमें आपको जो बीस हज़ार पाँच सौ रुपये जो है ये आपकी सैलरी होगी और इसके प्लस में जो एक्स्ट्रा जो इंसेंटिव होंगे आपके पंद्रह हज़ार होंगे जो कि परफॉर्मेंस पर बेस्ड होंगे आपके ये। ओके, तो बीस हज़ार पाँच सौ आपको जो है पूरी सैलरी मिलेगी जो सबको मिलेगी, फिर इंसेंटिव्स है पंद्रह हज़ार आपके। नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन आपका देखिए एग्जाम कोई नहीं होगा यहाँ पर, जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया होगा वो आपको जो है डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन होगी आपके, उनके बेस पर जो है आपका जो है ये प्रोसेस की जाएगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपकी जो सिलेक्शन होगा वो मेरिट होगी, जो आपकी मेरिट बनेगी, जो वो मेरिट बनेगी वो बनेगी आपके थ्योरी और प्रैक्टिकल एग्जाम्स के, जो बीएससी नर्सिंग के एग्जाम्स है उनके बेस पर जो मार्क्स होंगे आपके, उनके बेस पर ये मेरिट बनेगी, उससे ही आपको जो है शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान जो है आपको ओरिजिनल आपके सभी certificate, two set of self attested जो फोटोकॉपीज है वो सभी आपको जो है लेकर जाने होंगे। तो ये आपके लिए ज़रूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो है इससे रिलेटेड। फिर नेक्स्ट जो आपकी अपर एज लिमिट है वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इक्कीस दस दो हज़ार बाईस को आपकी जो एज लिमिट है वो पैंतीस साल से कम होनी चाहिए जनरल कैंडिडेट्स के लिए। बाकी रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग जो आपको छूट मिलेगी वो यूपी गवर्नमेंट के जो, जो रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग सभी कैटेगरीज में आपको जो है छूट मिलेगी। एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस है आपकी कोई नहीं है, कोई भी फीस नहीं है, फ्री में ही आपके लिए फॉर्म है। सिर्फ आपको ऑनलाइन फॉर्म जो है, जो नेट के चार्जेज है वो पे करने होंगे, वो आपको कहीं से भी आप भर सकते हैं फॉर्म। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। ये जो सर्टिफिकेट्स हैं आपको यूपी गवर्नमेंट के अनुसार जो कैटेगरी सर्टिफिकेट हैं वो दिखाए गए हैं, उसी के अनुसार ये भरने हैं आपको। ये आपके सर्टिफिकेट होने चाहिए जो जो आपकी रेलेवेंट कैटेगरी है। फिर डिस्ट्रिक्ट वाइज भी यहाँ पर आप वैकेंसी देख सकते हैं, ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिखाया गया है। टोटल जो है ये चार हज़ार आपकी वैकेंसी है। तो यहाँ पर जो है हमने इस भर्ती से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट जानकारी थी वो हमने डिस्कस कर ली। आशा करता हूँ ये जानकारी और ये जो जब मैं जॉब अपडेट आपके लिए लेकर आता हूँ ये आपको पसंद आई होगी। और फ्रेंड्स अगर आपको ये जॉब अपडेट्स और जो आपकी तैयारी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड जो मैं वीडियो यहाँ पर आपके लिए इस चैनल पर लेकर आता हूँ, अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच भी शेयर करें और हमारी डेली वीडियो अपडेट्स को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। तो फ्रेंड्स इसी अपडेट के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे अपडेट्स और अच्छे टॉपिक्स के साथ। Thank you.